नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस video में हम डिस्कस करेंगे कि ब्रोफाइल एन टैबलेट का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, ब्रोफाइल एन टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और ब्रोफाइल एन टैबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि ब्रोफाइल एन टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। ब्रोफाइल एन एक ब्रांड नेम है। ब्रोफाइल एन टैबलेट के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है। ब्रोफाइल एन टैबलेट के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन एसीब्रोफाइलिन 100 एमजी और एसिटाइलसिस्टिन 600 एमजी होता है। एसीब्रोफाइलिन अस्थमा और ब्रोंकाइटिस के वजह से होने वाले लक्षणों को ठीक करती है और एसिटाइलसिस्टिन फेफड़ों में जमा बलगम को पतला करके बाहर निकालने में मदद करती है। ब्रोफाइल एन टैबलेट का उपयोग अस्थमा होने पर, ब्रोंकाइटिस होने पर, फेफड़ों में जमा बलगम को बाहर निकालने के लिए और क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसऑर्डर होने पर किया जाता है। क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसऑर्डर को सीओपीडी भी कहते हैं। अस्थमा और सीओपीडी होने पर व्यक्ति को सांस लेने में परेशानी होना, सांस फूलना, सांस लेते समय सीटी जैसी आवाज आना, छाती में जकड़न और खांसी होना आदि लक्षण अस्थमा और सीओपीडी होने पर हो सकते हैं। ब्रोफाइल एन टैबलेट वायुमार्ग की मांसपेशियों को रिलैक्स करके और फेफड़ों के सांस लेने के रास्ते को चौड़ा करती है। ब्रोफाइल एन टैबलेट को लेने के बाद फेफड़ों के वायुमार्ग चौड़े हो जाते हैं, जिसकी वजह से अस्थमा और सीओपीडी से पीड़ित व्यक्तियों को सांस लेने में आसानी हो जाती है। ब्रोफाइल एन टैबलेट अस्थमा और सीओपीडी होने पर सांस फूलना और सांस लेने में परेशानी होना आदि लक्षणों को ठीक करती है और इन लक्षणों को रोकने में भी मदद करती है। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज़्यादातर व्यक्तियों में ब्रोफाइल एन टैबलेट की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में ब्रोफाइल एन टैबलेट की वजह से कुछ सामान्य साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे पेट में दर्द, पेट में बेचैनी, उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, सिर चकराना, घबराहट होना, सीने में जलन होना, भूख कम लगना, त्वचा पर खुजली होना, त्वचा पर रैशेस होना, शरीर में थकान होना, सिरदर्द होना और दस्त होना आदि side effects brophyle N tablet की वजह से हो सकते हैं। कुछ व्यक्तियों में ब्रोफाइल एन टैबलेट की वजह से कब्ज की समस्या भी हो सकती है। अब हम डिस्कस करेंगे कि ब्रोफाइल एन टैबलेट को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। ब्रोफाइल एन टैबलेट को खाना खाने के बाद लेना रिकमेंडेड होता है। आमतौर पर 14 साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर ब्रोफाइल एन टैबलेट को दिन में एक ही बार लेने की सलाह देते हैं। ब्रोफाइल एन टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको ब्रोफाइल एन टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको video पसंद आ रहा है तो कृपया video को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि ब्रोफाइल एन टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। चौदह साल से कम उम्र के बच्चों को ब्रोफाइल एन टैबलेट को देना रिकमेंडेड नहीं है। अस्थमा और सीओपीडी को अच्छी तरह से नियंत्रण में रखने के लिए आपको धूम्रपान नहीं करना चाहिए और धूल, पोल्यूशन, खराब मौसम और फैक्ट्री से निकलने वाले धुएं व वाहनों से निकलने वाले धुएं के संपर्क में आने से बचना चाहिए। इसके अलावा ज़्यादा ठंडे पानी का सेवन करने से बचना चाहिए। ब्लड प्रेशर कम होने पर, दिल का दौरा पड़ने पर, दिल की धड़कन अनियमित होने पर, लिवर और किडनी की कोई गंभीर बीमारी होने पर ब्रोफाइल एन टैबलेट को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है, इसलिए इन कंडीशंस में डॉक्टर की सलाह के बिना ब्रोफाइल एन टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। अगर किसी व्यक्ति को ambroxol, theophylline, brophyle N tablet या इसके किसी भी इंग्रेडिएंट से एलर्जी है तो ऐसे व्यक्तियों को ब्रोफाइल एन टैबलेट का सेवन नहीं करना चाहिए और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को भी बताना चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए ब्रोफाइल एन टैबलेट का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है, इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को ब्रोफाइल एन टैबलेट को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। video को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको video पसंद आया तो प्लीज़ video को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका ब्रोफाइल एन टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।